हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? <laughs> Third party की याद आ रही है। Third party को याद करते हो, अपने partner को, अपने पर्सन के लिए तो अनकंडीशनल प्यार आपके लिए है ही नहीं, लेकिन आप third party को बहुत याद कर रहे हो, तो रीडिंग आपकी यही होने वाली है। Third party का क्या हाल है? <laughs> चलिए, क्या हाल है तो आपकी third party का, देखते हैं। ओके आर्कएंजल माइकल, third party का क्या हाल है, क्या एनर्जी है, क्या चल रहा है third party और आपके पर्सन के बीच, आपके पर्सन का क्या सीन है third party के साथ। ट्विन फ्लेम रिकग्निशन आया है, क्यों आया है उनको जस्टिफाई भी करेंगे, क्यों आया है एक्सप्लेन भी करूँगी। मेक द एफर्ट, ओके, अरे रे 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 रे, अट्रैक्शन, हम्म, अरे केमिस्ट्री, चिढ़ो मत भाई, चिढ़ो मत, देखेंगे क्यों आया ये। Okay, third party, third party क्या कर रही है, third party की क्या एनर्जी है, third party क्या करना चाहती है, प्लीज़ बताइए मेरे स्पिरिट गाइड्स, मेरे guardian angels, archangel Michael, take a break. क्या हो रहा है? Third party, take a break, proposing. Okay, third party बड़ी स्मार्ट है। टेक अ ब्रेक के बाद क्या आता है, चलिए देखते हैं। टेक अ ब्रेक के बाद क्या आता है। Third party situation, committed relationship. Okay, married हो सकते हैं आपके पर्सन, ऑलरेडी कमिटेड हैं third party से। ओके, एक सेकेंड गाइस, मैं दूसरे वाले कार्ड कहाँ से आ गए, एक सेकेंड गाइस। हाँ जी दोस्तों, third party के लिए मैंने कार्ड्स निकाल लिए। अब इनको ना थोड़ा सा मैं क्या करना चाहिए, हमें एक्सप्लेन करना है ना, तो इनको देखते हैं क्यों आए हैं। ट्विन फ्लेम रिकग्निशन क्यों आया archangel Michael, twin flame recognition क्यों आया है? पूरी रीडिंग देखा कीजिए, तभी आपको पता चलेगा कि क्या है क्या नहीं है, सीन क्या है, क्या रीडिंग कौन से कंक्लूजन तक पहुंचती है, आखिर में रिजल्ट क्या आता है, ठीक है। और थोड़ी अगर लेंदी हो जाती है रीडिंग तो पेशेंस से देखा कीजिए, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि बताने में थोड़ा सा ना, जो भी डाउनलोड्स होते हैं उनको बताना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। जो भी एंजल्स यहाँ पर बताते हैं आपके भले के लिए है यार। मैं भी तो मैं, मैं तो चाहूँ तो पाँच मिनट की रीडिंग कर सकती हूँ, बट मैं तो आपके लिए कर रही हूँ, है ना। बोलना तो मुझे ही पड़ता है ना। तो पूरी रीडिंग देखा कीजिए पेशेंस के साथ।
और आप लोग लाइक नहीं करते हैं, अगर देखते हैं वीडियो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया कीजिए, कमेंट करो चाहे ना करो, आपकी मर्ज़ी है। ओके ओके, अट्रैक्शन क्यों आया है, केमिस्ट्री क्यों आया है यहाँ पर, केमिस्ट्री क्यों आया है, chemistry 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 chemistry, take a break क्यों आया है आखिर माइकल, टेक अ ब्रेक क्यों आया है, take a break, take a break. Reaching conclusions यहाँ पर क्यों है, रीचिंग कंक्लूजन्स यहाँ पर क्यों है? ओके, दो कार्ड दिए हैं, reaching conclusion, eight of wands and six of cups. तो यहाँ पर अगर मैं बताऊँ, राशियाँ बताऊँ, जोडियक साइन बताऊँ आपके, तो लिब्रा है, टॉरस वर्गो कैप्रिकॉर्न है, ठीक है, एंड जेमिनाइन है, कैंसर स्कॉर्पियो पाइसिस है, और यस एरीज लियो सेजिटेरियस है, ठीक है, Taurus Virgo Capricorn and bottom of the deck है the star. तो राशियाँ, आपको राशियों से कोई लेना देना नहीं है गाइज, आपको स्टोरी पे फोकस रखना है, आपकी स्टोरी क्या है। राशियाँ तो दुनिया में पता नहीं कितनों की कितनी होती हैं, यहाँ पे कलेक्टिव और जनरल होती है रीडिंग। तो जो राशियाँ होती है वो भी कलेक्टिव ही होती है ना। आपकी एक राशि है तो हजार हजारों लोग होंगे, लाखों करोड़ों लोग होंगे उस राशि के। ओके, तो राशि से कोई लेना देना नहीं है आपको, एनर्जीज पर, यहाँ पर एनर्जीज की बात होती है, एनर्जीज पर फोकस किया करो। मैं पहले ही कहती हूँ टैरो रीडिंग में हमेशा आप याद रखना, कभी भी किसी से भी करवाते हो तो राशि को ज़्यादा ध्यान में ना रख के आपको एनर्जी की बात करनी है। यहाँ पे एनर्जी क्या आई है, कार्ड्स में एनर्जीज क्या है। ओके, तो इसमें परेशान मत हुआ कीजिए कि मेरी राशि है तो मेरे साथ ऐसा होगा वैसा होगा। मैं इसीलिए राशि नहीं बताती हूँ क्योंकि यहाँ पे एनर्जी ही इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है। ओके, तो आप अपनी एनर्जीज का ध्यान रखा कीजिए, ये आपकी एनर्जी क्या है, मैच हो रही है या नहीं हो रही है, आपकी स्टोरी कैसी है, आपसे रेजोनेट कर रही है नहीं कर रही है, कितनी कर रही है नहीं कर रही है तो गाइडेंस ले लीजिए, कोई बात नहीं, निराश मत होइए, है ना। और कोई वीडियो देख लीजिए मेरी, या और कहीं कहीं से भी आपको रेजोनेट हो जाती है तो वो देख लीजिए। किंग ऑफ पेंटिकल एक और लूँगी मैं, एंड बॉटम ऑफ the deck है king of wands and two of wands. तो भाई जय श्री राधे कृष्णा। हम्म, भगवान का नाम लेके शुरू करते हैं। अच्छा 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 अच्छा, एक सेकंड गाइस, एक second guys. Bottom of the deck है फ्रीडम। तो फ्रीडम मैं पूछूंगी, फ्रीडम क्यों आया है यहाँ पर, ओवरऑल जो एनर्जी है, फ्रीडम एंड क्या है इसके नीचे, कॉन्फ्लिक्ट्स आए हैं, फ्रीडम और कॉन्फ्लिक्ट्स। तो एक ही कार्ड लूँगी मैं। ओके, टेन ऑफ वॉन्ड्स आया है यहाँ पर फ्रीडम के लिए, एंड फिर से ये आ गया है six sorry seven of pentacle oh okay तो गाइस यहाँ पे third party का जो भी है, आपके पर्सन आपको प्यार करते हैं। मेरे को तो यहाँ पे third party की कोई भी ऐसी कोई चीज़ दिख ही नहीं रही है। Third party से वो बिल्कुल एकदम से डिटैच हो गए हैं। ठीक है? Third party लेकिन अभी भी उनकी तरफ अट्रैक्टेड है और इस कनेक्शन में वो बैलेंस बनाने की पूरी कोशिश करी, क्योंकि वो कर, उनकी कर्मा है आपके पर्सन से। यानी कि ये है फोर्टीन नंबर होता है टेम्परेंस फोर्टीन नंबर होता है कार्मिक क्लिनजिंग वाला आ, जो एनर्जी होती है। ठीक है, यानी कि फोर्टीन नंबर यानी फाइव नंबर यानी कि चेंजेस तो उनकी लाइफ में आने ही आने हैं आपके पर्सन के, क्योंकि मेजर अरकाना का कार्ड है। फाइव नंबर यानी कि चेंजेस, यहाँ पर अगर मैं एनर्जी बताऊँ तो चेंज तो उनकी लाइफ में आएगा ही। वो चेंज उनकी लाइफ में कैसे आएगा कि वो third party अगर है ऑलरेडी उनकी लाइफ में तो वो उनसे डिटैच हो जाएँगे या हो रहे हैं, हो रहे हैं, होना ही है, क्योंकि मेजर अरकाना यानी कि मेजर इवेंट्स यहाँ पर आते हैं इन कार्ड्स में, इस एनर्जी में, तो ये तो होना ही है, उनको डिटैच होना ही है, उनको कट ऑफ होना ही है third party से। और चाहे वो कितनी भी अट्रैक्टेड हो, कितनी भी अट्रैक्शन उसका हो आपके पर्सन की तरफ, लेकिन उसको डिटैचमेंट में तो जाना ही पड़ेगा third party से आपके पर्सन को, ठीक है। चाहे वो कितनी भी खूबसूरत, बला की खूबसूरत हो, बला की कुछ भी हो वो, लेकिन आपके पर्सन को वो नहीं भाएगी, क्योंकि अगर आप ट्विन फ्लेम है, higher level of soulmate connection, अगर आप कार्मिक कनेक्शन में हैं तो बात दूसरी है। देखो आपको कार्मिक और इन तीनों कनेक्शन में, तीनों देखो कार्मिक है या सोलमेट सोलमेट कनेक्शन है, ये रिलेशनशिप्स होते हैं, लेकिन <coughs> सोल से सोल का कनेक्शन होता है, लेकिन कार्मिक जो होते हैं वो रिलेशनशिप होता है। रिलेशनशिप अलग होता है, कनेक्शन अलग होता है, जो बिल्कुल कनेक्टेड होते हैं, कनेक्शन बिल्कुल जो छूट ही नहीं सकता, चाहे वो कितना ही दूर क्यों ना हो, ठीक है। कार्मिक्स क्या होते हैं, आपको लेसन देते हैं और चले जाते हैं, या आपको उनके कर्म, उन, उनके साथ वो चीज़ें कर्माज अपने जो भी होते हैं पे बैक करने ही होते हैं, चाहे वो आपके हस्बैंड के रूप में हो, चाहे आपके सिबलिंग्स के रूप में हो, चाहे आपके पेरेंट्स के रूप में हो, चाहे आपके कलीग्स के रूप में हो, चाहे आपके फ्रेंड्स के रूप में हो, वो कार्मिक कैसे भी किसी भी तरीके से आपके सामने आपकी लाइफ में आ सकते हैं। तो चलो मैंने ये बता दिया है, ये मेरे को डाउनलोड हुआ तो किसी को ज़रूरत होगी, इस क्वेश्चन होगा किसी का तो उसको आंसर मिल गया होगा मेरे ख्याल मेरे ख्याल से। बट ऑन the deck है सेवन ऑफ पेंटिकल्स। यहाँ पर आपकी जो पर्सन है काफ़ी कंफ्यूजन में लग रहे हैं गाइस। यहाँ पर आप, ये है the star, उसके नीचे ही है the world, ठीक है। तो यहाँ पर काफ़ी, और उसके नीचे है the empress. Oh my god, beautiful cards, beautiful energy.
आपके पर्सन कंफ्यूजन में है कि ये third party को चुनो या, क्योंकि third party की जो मेरे को एनर्जी आ रही है ना, वो है कि बहुत अट्रैक्टेड है, बहुत अट्रैक्ट अट्रैक्टिव है और बहुत अट्रैक्टेड है आपके पर्सन की तरफ, ठीक है। तो लेकिन आपके पर्सन इसी में बीच भंवर में फंसे हुए हैं कि मैं इसको कमिटमेंट दूं या आपके लिए सोचूं जो आप उनसे अब अलग हो चुके हो, यानी कि उनकी तरफ से आप मूव ऑन हो चुके हो। क्योंकि आपके पर्सन अभी क्या हो रहा है कि इस जो आपके लिए एनर्जी आई है कि आपकी और आपके पर्सन की केमिस्ट्री कहीं ना कहीं अच्छी है, लेकिन उनकी third party से भी केमिस्ट्री अच्छी है फ़िलहाल, ठीक है, लेकिन बहुत ही उधेड़ बुन में है, जगलिंग कर रहे हैं, टू ऑफ पेंटिकल वाली सिचुएशन है उनकी। टेक अ ब्रेक, इसीलिए उन्होंने क्या कर लिया है, अभी शांत हो गए हैं, कंफ्यूजन में है, सोच रहे हैं क्या करूं, लेकिन अभी कोई फैसला नहीं लिया है उन्होंने कि third party को चुनना है या आपको चुनना है। लेकिन कहीं ना कहीं अगर मैं देखूं तो यूनिवर्स जो है, आप आप हैं ये the empress है ना, आप हैं एक अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी, गुणों की खान, ठीक है, यूनिवर्स से कनेक्टेड है, यूनिवर्स से आपका कनेक्शन बहुत ही मैनिफेस्टर, आप भी बहुत पावरफुल मैनिफेस्टर हैं। यस, मैनिफेस्टेशंस आपकी पूरी होती है, विशेष आपकी पूरी होती है, क्योंकि आप बहुत ही अच्छे से मैनिफेस्ट करते हो चीज़ों को, क्योंकि आप वो उस मुकाम तक पहुंच गए हो कि आप बहुत अच्छे से मैनिफेस्ट कर लेते हो, क्योंकि आपकी एनर्जी पूरी तरह से बैलेंस्ड है, ठीक है। स्टार बिल्कुल आपकी जो विश है गाइज, आपके पर्सन की एनर्जी से ज़्यादा आपकी एनर्जी है यहाँ पर बॉटम ऑफ the deck है जो, ठीक है। आपकी जो विश है वो बिल्कुल आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, पूरी होगी, लेकिन पर्सन आपके जो है ना, आप अपने पर्सन को मैनिफेस्ट कर रहे हो, यूनिवर्स आपको मजबूर कर रहे हैं कि आप अपने पर्सन को मैनिफेस्ट करो इस जर्नी में। और मैनिफेस्ट का मतलब ये नहीं कि 24 घंटे उनका माला जपो, है ना, कहीं ना कहीं आप उन एक अफर्मेशन देते हैं, एक सॉलिड, एक स्ट्रॉन्ग अफर्मेशन देते हैं सबकॉन्शियस माइंड को कि यस मेरा ट्विन मेरा है, वो मेरे पास है, मेरे अंदर ही है, या हम दोनों एक ही हैं, we both are one, ठीक है, we both are one soul, या कुछ भी आप बोलते हो, और ही is inside मी, या इस तरह से आप अफर्मेशंस देते हैं तो बहुत अच्छी बा, बात है, which is good in this for this journey. क्योंकि इस जर्नी में क्या होता है कि अगर हम अच्छी अफर्मेशंस देंगे, सबकॉन्शियस माइंड को अगर हम अच्छी चीज़ें देते हैं, यानी कि सबकॉन्शियस माइंड का जो सर्किट है ना वो हिला रहता है, क्योंकि आप नेगेटिव ही सोचते हो और पॉजिटिव ही सोचते हो, तो पॉजिटिविटी नेगेटिविटी को uh, uh, क्या कहते हैं वैनिश करने के लिए आपको पॉजिटिविटी बहुत ज़्यादा उसमें डालनी पड़ेगी, तभी नेगेटिविटी बाहर निकलेगी, आपके सबकॉन्शियस माइंड आपका हील होगा, ठीक है? तो कहीं ना कहीं मैं क्या कहाँ से कहाँ पहुँच जाती हूँ, लेकिन मैं नहीं पहुँचती भाई। मुझे तो बस मैं बोलती रहती हूँ, एक सांस बोलती हूँ, मैं तो रुक के भी नहीं बोलती हूँ, पता नहीं क्यों नहीं बोलती हूँ, मैं रुकना चाहती हूँ पर रुकती नहीं हूँ गाइज। मेरी रीडिंग पता नहीं कैसी होती है, लेकिन मैं मैं बहुत ब्लेस्ड फील करती हूँ। मेरे स्पिरिट गाइड्स, मेरे एंसेस्टर्स, मेरे एंजल्स मुझे रुकने ही नहीं देते हैं, क्योंकि वो एक के बाद डाउनलोड जो करते हैं मुझको, ठीक है? तो मैं बहुत ब्लेस्ड फील करती हूँ अपने आप को। आपके पर्सन कंफ्यूज हैं, इसीलिए कंफ्यूज हैं कि third party को चुनो भाई, या मैं अपनी उस पर्सन को चुनूँ जो मुझे ऐसा फील होता है कि वो अनकंडीशनल प्यार करती है, मतलब कि उसका प्यार ऐसा है कि मतलब मैं उसके लिए कुछ सोचता भी नहीं हूँ ना सोचती हूँ। जैसे भी आप अपने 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 रोल प्ले कर रहे हैं उस तरह, तरह से जेंडर वाइज देख देख सकते हो। तो मतलब मैं उसके लिए कुछ सोचता भी नहीं, लेकिन अनकंडीशनली वो मेरे लिए सोचती है। मैं उसको रिप्लाई भी नहीं करता हूँ, या मैं कितने दिन बात करते हुए हो जाते हैं पर मैं उसको रिप्लाई भी नहीं करता हूँ, तब भी वो अनकंडीशनली मेरे को जज नहीं करती है और मुझे को मेरे से कोई कंप्लेन नहीं होती है, उसकी कंप्लेन नहीं करती है, करता है, जैसे भी आप देख रहे हो। तो मतलब कहीं ना कहीं वो बहुत कंफ्यूज है। आपका एक फाइव डी वाला प्यार, एक अनकंडीशनल प्यार, एक स्पिरिचुअल कनेक्शन उनको फील होता है, लेकिन आपकी third party से एक अट्रैक्शन भी उनको फील हो रहा है। ये किसकी एनर्जी है मुझे नहीं पता, लेकिन आप मेरे को लिख कर बताना, ठीक है? तो अभी वो जो third party के साथ भी बैलेंस बनाकर चलना चाह रहे हैं, आपके साथ भी केमिस्ट्री बनाकर चलना चाह रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, इसलिए शांत है, शांत हैं, जस्टिस चाहते हैं कि मुझे भाई जस्टिस चाहिए, मीन्स कि मुझे अब समझ नहीं आ रहा है, हे ईश्वर आप ही न्याय करो मेरे साथ कि मैं क्या करूं, मुझे राह दिखाओ, ठीक है? रीचिंग कंक्लूजन तक आपकी पर्सन पहुंचेंगे, बहुत जल्द पहुंचेंगे, क्योंकि एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है यहाँ पर और सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड है, क्योंकि आपके पर्सन आपको बहुत मिस कर रहे हैं, क्योंकि आपका पास्ट लाइफ का कनेक्शन यहाँ पर लग रहा है, क्योंकि आप ट्विन फ्लेम कनेक्शन में हो सकते हैं, क्योंकि ट्विन फ्लेम का यहाँ पे स्पिरिचुअल कार्ड भी है। आपके पर्सन आपके बीच में बहुत ही क्रिस्टल क्लियर जो ये रिलेशन कनेक्शन है, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है, एक शीशे की तरह बिल्कुल साफ है, कुछ भी इसमें छुपा हुआ नहीं है। छो, छोटे मोटे से कंफ्यूजन है वो आपके पर्सन दूर करना चाहते हैं, तभी वो आपकी तरफ बड़े इमोशनल हो रहे हैं, बहुत बहुत ही इमोशनल है इस टाइम पे आपके person at this time, at this moment. Twin flame recognition, बिल्कुल आपके पर्सन को कहीं ना कहीं ये सोल कनेक्शन फील हो रहा है गाइस। तो ये जो रीडिंग है ये बड़ी स्पेशल रीडिंग है ट्विन फ्लेम एंड सोलमेट की, कि आ, आखिर आप कि जो पर्सन है वो third party से वाकई में डिटैच हो रहे हैं। वाकई में ये नया, न, जो नया साल है, अगर आपके पर्सन मैरिड हैं या अनमैरिड हैं या गर्लफ्रेंड है उनकी, तो कोई बात नहीं, होने दो, लेकिन वो उनसे अलग होंगे ही, वो उनसे विमुख होंगे ही, क्योंकि यूनिवर्स चाहते ही नहीं है कि आपके पर्सन उनसे बंध के रहें, क्योंकि वो तो थोड़े दिन के लिए आती है, ठीक है, थोड़े दिन के लिए आती है और अपना काम करती है, चली जाती है। ओके, तो third party का काम इतना ही है, आपके पर्सन की आंखें खोलना, आपके पर्सन को अवेकन करना। जैसे आप अपने पर्सन के थ्रू अवेकन हुए हो, अवेकनिंग में आए हो इस स्पिरिचुअल जर्नी में और ट्रिगर हुई है ये जर्नी, ऐसे ही third party आपके पर्सन को अवेकन करती है, ट्रिगर करती है ये जर्नी, सोल शॉक देती है उनको। सोल शॉक देगी नहीं तो आपकी तरफ आएंगे कैसे? तो thank you बोलो अभी मेरे साथ third party को। ओके, तो आपकी जो third party है काफ़ी स्ट्रेस में लग रही है, आपके पर्सन भी काफ़ी स्ट्रेस में है यहाँ पर, वो भी फ्रीडम चाहते हैं और आपकी third party भी आ, कहीं ना कहीं फ्री होना चाहती है। बिल्कुल third party से यहाँ पर, ओ गॉड, third party से यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट्स हुए हैं उनके, काफ़ी आर्ग्यूमेंट्स हुए हैं, काफ़ी अलगाव यहाँ पर चल रहा है। अब आपके पर्सन जो है अवेकनिंग आपके पर्सन की स्टार्ट हो चुकी है, third party से कॉन्फ्लिक्ट्स स्टार्ट हो चुके हैं एंड आपके पर्सन को सोल शॉक, सोल शॉक लग चुका है। ओके, तो यहाँ पर ये है कहानी। अब भाई लंबी हो जाएगी रीडिंग, फिर बोलोगे मैम तो इतनी लंबी रीडिंग कर देती है। चलिए एनर्जी भी दिखा निकाल लेती हूँ, क्या है एनर्जी। Third party का हाल बेहाल है भाई, बिल्कुल। फाइनेंस, फाइनेंस से, से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम थी ना आपके पर्सन की, वो thirteen and thirty one mirroring, आपकी ग्रोथ हो रही है गाइस, तो आपके पर्सन की ग्रोथ ऑटोमेटिकली हो रही है, ठीक है। आप अपनी स्पिरिचुअल ग्रोथ को, मैं तभी कहती हूँ अपने पर्सन को चेज मत करो, अपनी ग्रोथ को चेज करो, अपनी स्पिरिचुअल ग्रोथ को चेज करो, अपनी मटेरियल, मटेरियलिस्टिक लाइफ में, इस थ्री डी लाइफ में जो भी आपकी ग्रोथ है, आप तरक्की करना चाहते हैं, अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं, अपनी स्किल्स को डेवलप करना चाहते हैं, अपनी ओहदे को पाना चाहते हैं, तो बिल्कुल इसमें ग्रोथ करो, तो आपके पर्सन भी पीछे पीछे उनकी भी ग्रोथ होती है। स्पेशली ये मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। तो इसलिए आया है finance, financial constraints and door to value. बिल्कुल आपके पर्सन इस चीज़ की वैल्यू करने लगे हैं। पहले आपके पर्सन ना पैसों को उड़ाते थे, कुछ समझते नहीं थे, खर्च करते थे और उल्टे सीधी चीज़ों में खर्च करते थे, लेकिन यहाँ पर भी ये एनर्जी है, बुरा मत मानना। लेकिन अब उनका हाल कुछ टाइम यानी कि तेरह महीने पहले ऐसा था, यानी कि एक डेढ़ साल पहले ऐसा था कि बिल्कुल मतलब लाले पड़ गए थे खाने की भी, मतलब कि ऐसे डाउन क्या है, हैंड टू माउथ वाला हाल हो गया था। लेकिन अब उनके पर्स, आपके पर्सन बिल्कुल एकदम से यूं हो गए, पलट गया आ, उनका आ, क्या आ, क्या बोलते हैं यार? मतलब समझ लो यार वो अपने ग्रोथ में अब इतना आगे बढ़ चुके हैं कि पैसों की बारिश हो रही है उनके पास ठीक है? काफ़ी अच्छा उनका जो भी है पैसों से रिलेटेड मनी से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम थी टोटली सॉर्ट आउट हो गई है, ठीक है? थर्ड चक्र आर्कएंजल शैम्यूल उनके साथ है फियरलेस हो रहे हैं, जो भी कॉन्फिडेंस उनका लैक ऑफ़ कॉन्फिडेंस वाली जो एनर्जी थी वो बिल्कुल अब हील हो रही है। और जो भी आ, कहते हैं ना प्रॉस्पेरिटी जो आ, एक तरह से बिल्कुल मतलब प्रॉस्पेरस नहीं थे आपके पर्सन एक तरह से बहुत ही छोटे काम से लेकर बहुत ही मेहनत कर रहे थे बट काम नहीं हो रहे थे उनके एक तरह से। एक प्रॉस्पेरिटी उनकी लाइफ में आ रही है। अबंडेंस ऑफ़ मनी मतलब अगर मैं कहूँ तो यानी फियरलेस तो हो रहे हैं पर एक स्ट्रॉन्ग विल के साथ पावरफुल यानी स्ट्रेंथ बनाकर जो उन्होंने रखी है अपनी तो उसके साथ उनको सुख समृद्धि उनकी लाइफ में आ रही है अबंडेंस उनकी लाइफ में आ रही है। हीलर ऑफ़ द एजेस बिल्कुल हील हो रहे हैं, वो हील हीलिंग चल रही है। 51 नंबर एंड 32 नंबर यानी कि डोर टू स्पिरिट बिल्कुल एंजल्स उनको हील कर रहे हैं और एंजल्स उनके साथ हैं जो उनका दिल टूटा हुआ था, बिल्कुल अब उस चीज़ से वो बाहर निकल रहे हैं क्योंकि अब वो चाहते हैं कि आपसे बात करें क्योंकि आपको बहुत मिस कर रहे हैं guys yes abundance blossoming abundance यानी कि हर हर एरिया में उनकी ग्रोथ हो रही है और ऐसी लाइफ में उनकी पॉसिबिलिटीज़ आ रही हैं जो कि मतलब कि उनको चाहिए थी और फोकस उन्होंने अपने काम पे रखा हुआ है मटेरियलिस्टिक लाइफ में। यस इमोशनली काफ़ी आपकी तरफ़ अट्रैक्टेड है आपके पर्सन ठीक है? इनसे भी देख लेते हैं क्या करंट फीलिंग्स हैं। तो थ्रोट चक्र उनका हील हो रहा है। अगर आप थ्रोट चक्र पे काम करते हैं, आपके पर्सन का थ्रोट चक्र हील होगा गाइस तो थ्रोट चक्र पे काम किया कीजिए। वो आपको खुल के बात करेंगे आपसे ओके कहीं ना कहीं उनका थ्रोट चक्र ब्लॉक होता है। आपके लिए बाउंड्रीज यानी कि आपको बहुत ही अच्छा समझते हैं यार। आप एक तरह से क्वीन ऑफ़ सॉर्ट की एनर्जी है ये। क्वीन ऑफ़ सॉर्ट यानी अपने एक बहुत प्रैक्टिकल वे में भी आप चल रहे हो, एक दिल से भी सोचते हो, दिमाग से भी सोचते हो और बहुत ज़्यादा स्मार्ट हो, बहुत ज़्यादा अपनी बाउंड्रीज के अंदर ऐसे फालतू लोगों को आप घुसने नहीं देते हो। बहुत अच्छा सोच रहे हैं आपके बारे में और इसीलिए आपसे बहुत सोच समझ के बात करना चाहते हैं, बहुत सोच समझ के आप फूक फूक के कदम रखना चाहते हैं कि मैं अगर कुछ भी ऐसा बोलूँ तो वो अब बर्दाश्त नहीं करेगी। स्पिरिचुअल मैच्योरिटी के साथ आगे बढ़ रहे हैं आपके पर्सन, बिल्कुल स्पिरिचुअल ग्रोथ उनकी हो रही है। सिल्वर वाटरफॉल बिल्कुल हाई वाइब्रेशन में है, इमोशनल फ्रीडम बिल्कुल द डिवाइन मैस्कुलिन की एनर्जी में आ रहे हैं। रिपेरेंटिंग योर सेल्फ यानी कि अपने ऊपर काम कर रहे हैं, इमोशनल फ्रीडम चाहते हैं, स्पेस उन्होंने आपने दे रखा है तो बहुत खुश हैं। और रिजॉल्विंग कॉन्फ्लिक्ट्स, ये सारे कॉन्फ्लिक्ट्स जो भी आपके बीच में हुए हैं वो रिजॉल्व करना चाहते हैं टोटली। मैनिफेस्टेशन बिल्कुल आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं गाइज, इसमें कोई शक नहीं है, मैनिफेस्ट कर रहे हैं, ट्रस्ट मी, मैनिफेस्ट कर रहे हैं। आपको हार्ट चक्रा उनका, सोलर प्लेक्सस चक्रा उनका हील हो रहा है और आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। लाइफ पर्पस यानी कि लाइफ पर्पस आप दोनों का है, उनको पता है आपके साथ क्या लाइफ पर्पस है, क्योंकि हार्ट टू हार्ट आप कनेक्टेड हो और जो आप करते हो वो उन तक पहुंचती है टेलीपैथिकली, वो सारी चीज़ें वो जानते हैं इंट्यूशन के थ्रू। इंट्यूशन उनकी बहुत पावरफुल होती है और आपके थ्रू, आपकी इंट्यूशन जैसी होती है वैसी ही टेलीपैथी उनको भी होती है आपके थर्ड आई से। जो आप, जो भी आप थॉट उन, उनकी तरफ, जो भी आप सोचते हो वो उनकी तरफ जाता ही जाता है, उनकी कॉन्शियसली वो इन चीज़ों को सब समझ जाते हैं, ठीक है। उनकी हायर सेल्फ बहुत ही कनेक्टेड होती है आपसे। तो ये है आपके पर्सन की फीलिंग्स एंड आप third party का जो भी है, ठीक है, आपको बता दिया मैंने। तो एक गाइडेंस में ले लेती हूँ, क्या है आपके लिए गाइडेंस। ओके, क्या गाइडेंस है आर्कएंजल माइकल मेरे व्यूवर्स के लिए, क्या गाइडेंस है? एक्सपेक्ट पावरफुल चेंजेस, बिल्कुल एक पावरफुल चेंजेस इस न्यू मून पर, न्यू मून तक आपके लिए लाइफ में आएंगे। Don't let pride get in your way, बिल्कुल ईगो नहीं रखनी है किसी भी तरीके से। और पावरफुल चेंजेस तो आ रहे हैं आपकी लाइफ में, आपके पर्सन की लाइफ में और आपकी लाइफ में। वर्क थ्रू योर फियर्स, यानी कि फियर वेयर कुछ नहीं होता है, बट इन फियर से बाहर निकलो, ये सब इल्यूजन है, ठीक है। और इस फियर, ये कहते हैं ना कि डर के आगे जीत है। You and your loved one are safe, बिल्कुल आप दोनों सेफ हैं। Cancer, new moon in Cancer, new moon eclipse, new moon in Scorpio. Meditate and contemplate, आपके लिए है ये कि आपको मेडिटेशन करना है, थोड़ा सा सोचना है, अच्छा गहराई से, शांत होके सॉलिट्यूड में आकर, ठीक है। तो ये है आपके लिए गाइडेंस यूनिवर्स की, एंजल्स की। तो अभी के लिए गाइस इतना ही। अपना ख्याल रखो, ध्यान रखो, take care, bye, God bless you all, love you all, good night, bye bye.